हाँ दोस्तों, Rajwant Singh mohali property gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और ये जो बेंजामिन ग्राहम जो मैंने लिखा ऑथर, उनकी किताब है इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, उसमें कुछ उन्होंने की पॉइंट दिए हैं कि इंटेलिजेंट इन्वेस्टर कौन होता है, उसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ। इंटेलिजेंट इन्वेस्टर में उन्होंने बताया सबसे पहले एनालिसिस करना, एनालिसिस विश्लेषण करना हर चीज़ से, हर एंगल से। जैसे मैं आपने उसमें भी बताता हूँ real estate की जो हमने सिलेक्शन करनी है तो उसमें हमने क्या क्या देखना है, एनालिसिस में क्या क्या आता है। सबसे पहले कंपैरिजन ऑफ रेट आता है, फिर उसमें कैलकुलेशन आती है, फिर मैनिपुलेशन आती है, जो भी मतलब बेसिक्स ऑफ real estate मैंने बताई है। उसमें एनालिसिस में ये चीज़ें आती हैं कि हर एंगल से हमने इन्वेस्टमेंट करने से पहले देखना है कि हमें क्या इसमें फ़ायदा हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है। यदि आप real estate में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो उसके मैंने तीन पॉइंट और दिए हैं जो बेसिक पॉइंट है, जो रीढ़ की हड्डी है real estate के, वो है नंबर वन पे मैंने कहा था <clears throat> आपकी कैलकुलेशन, नंबर दो कंपैरिजन ऑफ रेट, नंबर तीन मैनिपुलेशन। ये तीन बेसिक चीज़ें real estate में काम करती हैं। ये जनरल किताब है, स्टॉक मार्केट की किताब है, इसके लिए उन्होंने एनालिसिस मतलब स्टॉक मार्केट के बारे में बारे में बात करी है, लेकिन हमने अपने हिसाब से real estate के बारे में मैंने इसके पॉइंट निकाले। नंबर दो सेफ्टी ऑफ प्रिंसिपल। ये सेफ्टी ऑफ प्रिंसिपल ये भी ठीक है क्योंकि एनालिसिस भी हमें real estate में भी करना है। दूसरे नंबर पर सेफ्टी ऑफ प्रिंसिपल, जब हमारे एनालिसिस करने के बाद हमने फिर सोचना है कि जो हम पैसा लगा रहे हैं क्या उसमें नुकसान तो नहीं हो सकता। यदि नुकसान होता है तो फिर हमें सोचना पड़ेगा, नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि पैसा इन्वेस्टर जो है उसकी नीयत हमेशा ये रहती है, उसकी इंटेंशन ये रहती है कि मेरा पैसा बढ़ के मिले, ना कि उसको पैसे की कटौती लग जाए या पैसे में नुकसान हो जाए। So simple safety of principle. Number तीन पे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। ये सभी में जो भी इन्वेस्टर हैं, सभी किसी भी फील्ड के इन्वेस्टर हैं, सभी का उसके ऊपर ध्यान रहता है कि हमें इसमें से क्या मिलने वाला है। ये आज की जो केस स्टडी है ये मैंने उस केस स्टडी में बनाया जो real estate में एक किसी ने एक प्लॉट लिया था। प्लॉट का साइज था इसमें बाईस फीट चौड़ा और दो सौ फुट गहरा, दो सौ फुट लंबा था और बाईस फीट चौड़ा था। तो ये प्लॉट लिया था दो हज़ार सात में, मैंने लिखा purchase in दो हज़ार सात एट दी रेट दस हज़ार रुपये पर स्क्वायर यार्ड। बेचा कब? सोल्ड इन दो हज़ार उन्नीस एट द रेट सोलह हज़ार रुपये पर स्क्वायर यार्ड।
दस हज़ार रुपये को लेके उन्होंने सोलह हज़ार रुपये में बेच दिया। कितनी देर में? बारह साल में। अब ये बारह साल की जो कैलकुलेशन है, मैंने यहाँ पर आ गया, मैं इसकी कैलकुलेशन का लेके यहाँ पर आ गया। देखो ये जो यदि यही पैसा बैंक में पड़ा होता, बैंक में एफडी करवा देते दस हज़ार रुपये के हिसाब से, चलो हम दस हज़ार की एंट्री बोलते हैं, एफडी करवा दी, जितने का भी प्लॉट था ये, तो दस हज़ार की जब एंट्री करवाई, आठ साल में हम समझते हैं कि डबल हो जाएगा, एट ईयर्स, इसका बीस हज़ार रुपया होना चाहिए था। लेकिन ये बारह साल बाद, बारह साल बाद कितना हो रहा है? सोलह हज़ार रुपये। इसका मतलब सिंपल कैलकुलेशन ये बैठती है इसकी, दस हज़ार वाले की बारह ईयर्स में इसको सोलह हज़ार, मतलब बैंक का ब्याज भी नहीं मिला इसको। इस तरीके की और भी कई प्रॉपर्टीज़ आती हैं और मतलब उनमें कुछ नहीं बचता, लेकिन यदि यदि आप बहुत ही सुचज्जे तरीके से, बहुत ही कुशल पूर्वक प्रॉपर्टी को सिलेक्ट कर लेते हो और उसमें जो तीन बेसिक चीज़ें मैंने बताई है, कैलकुलेशन, कंपैरिजन ऑफ रेट और मैनिपुलेशन, यदि वो उस बातों का ध्यान रखते हो तो ये जो आपकी इन्वेस्टमेंट है ये कहीं से कहीं बढ़ जाती है। मैंने परसों वाली वीडियो में ही ये कोटा के पास बारह ज़िले के बताई थी कि एक प्रॉपर्टी चौदह साल में बीस गुना बढ़ रही है और एक प्रॉपर्टी उसी शहर में सिर्फ तीन गुना बढ़ रही है। तीन गुना बढ़ने का मतलब यही है कि वो बैंक का ब्याज भी पूरा नहीं कर रही। सो हमने इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस चीज़ पे बहुत ध्यान देना है, एनालिसिस। और यदि real estate का है फिर वो तीन तीन चीज़ें मैं वो लिख ही देता हूँ <clears throat> इसमें नंबर वन कैलकुलेशन, कंपैरिजन और मैनिपुलेशन, ये ये मैंने तीन चीज़ें लिख दी हैं। ये मतलब एनालिसिस के बराबर की। तो ये चीज़ें तो यदि हम ध्यान रखेंगे real estate business में तो हमें कभी भी हमारा पैसे का नुकसान नहीं हो सकता। बैंक ब्याज से जितना पैसा मिलता है उससे ज़्यादा ही मिल सकता है और बहुत अच्छे तरीके से आप पैसा कमा सकते हो। जैसे मैंने अपनी वीडियो में, किताबों में भी बताया कि राजपुरा शहर में चार सौ रुपये गज में लोगों ने ज़मीन लेके नौ हज़ार रुपये गज से बेचनी शुरू की। इस तरीके की प्रॉपर्टी आपको मिलती है, लेकिन इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है। यदि आप ये मेहनत कर लोगे तो आपकी जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो ये नहीं रहेगी, इससे कहीं ज़्यादा वो ऊपर की तरफ चली जाएगी, ऐसे जाएगी, ऐसी चली जाएगी। सो आपने ध्यान रखना दोस्तों। आज के लिए इतना ही। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना और इसके ऊपर बात कर लेना अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ बात कर लेना। कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में।
और कुछ कहना चाहते हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हो। नए टॉपिक पर कोई वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। हमारे नंबर जो फ्लैश होते हैं यहाँ पर आप बात कर सकते हो। किसी को मेरी ज़रूरत है तो मेरे साथ बात करनी चाहता है बंदा तो वो मेरी टीम से टाइम लेके मेरे साथ बात कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपके लिए Property Gurukul चैनल ये सब आपके लिए ही है, आपके लिए ही बनाया और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इससे, इस जो हम नॉलेज शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ, आप इसका फ़ायदा उठाओगे। हम अपनी नॉलेज को बढ़ाते जाएंगे, जब हमें नॉलेज बढ़ेगी, हम जब पढ़ते जाएंगे तभी हम आगे बढ़ते जाएंगे। सो पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। दोस्तों अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहो, किताबें पढ़ते रहो, जैसे इंटेलिजेंट इन्वेस्टर है और तरीके की किताबें मिलती हैं आपको, पढ़ो और आगे बढ़ो। Thank you very much, मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ।